नमस्कार साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का today Talk के इस वीडियो में। sscgd भर्ती 2021 की तैयारी कर रहे सभी साथियों का स्वागत है और बहुत बहुत शुभकामनाएँ। दोस्तों sscgd की फाइनली रिक्रूटमेंट आ चुकी है, नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। आप सभी को पता होगा पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पदों पर यह भर्ती होने जा रही है। हालाँकि पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पद कम है, इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतनी कम वैकेंसी आएगी, लेकिन दोस्तों आशा है कि आगे चलकर ये वैकेंसी बढ़ जाएगी, पदों की संख्या बढ़ाई जाएगी। अभी पता चला है कि दोस्तों कुछ सैन्य बल ऐसे हैं जिनके पद शामिल नहीं किए गए हैं, तो उनके अगर पद शामिल किए जाते हैं तो आगे चलकर इस भर्ती के पदों की संख्या को बढ़ा दिया जाएगा। लगभग कम से कम अगर माने तो पैंतीस हज़ार के आसपास इस भर्ती में पद हो सकते हैं आगे चलकर। फिलहाल पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर पदों पर यह भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हुआ है, लेकिन भर्ती को बढ़ाना एसएससी के हाथ में होता है, तो चिंता मत करो, कुछ पदों में वृद्धि आवश्यक इसमें हो जाएगी। दोस्तों बहुत सारे नए बच्चे होते हैं जो sscgd भर्ती में शामिल होते हैं और उन बच्चों के सामने एक बड़ा सवाल होता है कि सिलेक्शन कितने अंकों पर होगा। इस वीडियो सेशन में बात करेंगे कि इस बार आपको कम से कम कितने अंक लाने हैं ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए। एक दोस्तों मैं आपको बात बताना चाहूँगा, sscgd exam की तैयारी करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्यों सब्सक्राइब कर लें? क्योंकि इंडिया जीके की डेली लाइव क्लास आ रही है रात को 10 बजे, और इस क्लास में मैं आपको एसएससी के द्वारा पूछे गए सभी इंडिया जीके के क्वेश्चन कवर करवा रहा हूं। इसमें मैं सबसे पहले इंडियन हिस्ट्री, फिर पॉलिटी, ज्योग्राफी और उसके बाद में इकोनॉमिक्स, यानी ऑल ओवर इंडिया में जीके के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं एसएससी के द्वारा, चाहे वो एसएससी एमटीएस में हो, चाहे जीडी में हो, चाहे वो सीजीएल या सीएचएसएल के एग्जाम में हो, अगर आप ये सभी क्वेश्चन कवर कर लेते हैं इस रात 10 बजे वाली क्लास में, तो डेफिनेटली इंडिया जीके की तैयारी, जनरल नॉलेज की तैयारी आपकी बेहतरीन हो जाएगी। तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, एक साथ में बेल आइकन जो है उसको प्रेस करना ताकि आपको लाइव सेशन की नोटिफिकेशन मिल जाए। कभी क्या होता है लाइव सेशन की नोटिफिकेशन नहीं मिलती है क्योंकि आप जो बेल बटन है उसको दबाना भूल जाते हैं, तो बेल आइकन को दबाना भूले ना और रात 10 बजे इस क्लास में शामिल होना भी ना भूलें। बेहतरीन क्लास होती है और आपका कॉन्फिडेंस भी इस क्लास में डेफिनेटली बढ़ जाएगा और आपको ये भी पता चलेगा कि किस तरह के क्वेश्चन sscgd के एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्वेश्चन का पैटर्न क्या रहता है, क्वेश्चन का लेवल क्या रहता है। ठीक है, तो जरूर ज्वाइन कर लेना। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं कि इस बार marks यानी अंक कितने लाने हैं सिलेक्शन करवाने के लिए। एक तो इस पर चर्चा करेंगे। काफ़ी लोग ये चाहते हैं कि हमारा सिलेक्शन एनआईए में हो या एसएसएफ में हो, तो एनआईए और एसएसएफ में जाने के लिए आपको कितने अंक लाने पड़ेंगे इसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि एनआईए और एसएसएफ की जो मेरिट है वो ऑल इंडिया की वैकेंसी के अकॉर्डिंग होती है, ऑल इंडिया लेवल पर इसकी मेरिट जारी होती है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि एनआईए और एसएसएफ सबसे रॉयल फोर्स है और इसको ज्वाइन करने की ललक बहुत सारे बच्चों में रहती है, तो ये दोनों ही फोर्सेस इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूं और फाइनली बताऊंगा कि इस बार आपको कितना स्कोर करना है एग्जाम में।
देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करें SSC GD cut off female candidate की, कि फीमेल कैंडिडेट को कितने marks लेने हैं फॉर एसएसएफ ओनली, यानी एसएसएफ के लिए, क्योंकि एसएसएफ में ही फीमेल जाती है। तो फीमेल है, अगर आप लड़की हैं और एसएसएफ में जाना चाहती है तो आप इस बात को गौर से सुनना कि यहाँ पर एसएसएफ में जाने के लिए एससी वाली लड़कियों को 70 प्लस marks लेकर आने हैं कम से कम, एसटी वाली को 74, ओबीसी वाली लड़कियों को 77 और जनरल वाली लड़कियों को 78। आपको टारगेट कितना रखना है? अगर आप एसएसएफ में जाना चाहते हैं, SSc gd एसएसएफ में जाना चाहते हैं, तो ये तो एक एक्सपेक्टेड cut off बोल सकते हैं या प्रीवियस ईयर की cut off बोल सकते हैं। अगर आपको फाइनली सिलेक्शन लेना है तो सभी कैटेगरी को मैं बताना चाहूँगा कि कम से कम आपको स्कोर रखना है 85, 85 का स्कोर आपको लेकर चलना है। अगर आप 85 का स्कोर लेकर चलते हैं, टारगेट लेकर चलते हैं, तो डेफिनेटली आपका एसएसएफ में सिलेक्शन होने की संभावना बढ़ जाएगी। इसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं कि sir force wise cut off क्या रहती है, अगर हम किसी दूसरी फोर्स में जाना चाहें तो हमें कितने नंबर कम से कम लाने हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए बीएसएफ फोर्स है और कैटेगरी वाइज आपको चेक करना है कि आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी पे आपको ध्यान देना है। डिटेल से मैं आपको एक एक करके नहीं बताने वाला। बीएसएफ में बात करूं तो जनरल के लिए 62 marks होना कंपलसरी है। सीआईएसएफ की दोस्तों मैं बात करूं तो सीआईएसएफ में 72 marks, सीआरपीएफ की बात करूं तो 64 marks, एसएसबी की बात करूं तो 73 marks, आईटीबीपी की बात करूं तो 65, एआर की बात करूं यानी असम राइफल की बात करूं तो 81 और फाइनली दोस्तों बात करें एनआईए और एसएसएफ की तो 89, 85। ये जो cut off मैं बता रहा हूं ये मेल कैंडिडेट के अकॉर्डिंग बता रहा हूं, तो फीमेल की थोड़ी कम रहती है। तो अभी मैंने एनआईए और एसएसएफ की बताई थी, वो फीमेल की थी, वो थोड़ी कम थी, ठीक है। फीमेल को मैंने बोला है कि 85 का टारगेट रखना है। अगर आप मेल हो तो आपको 90 का टारगेट रखना है। अगर आप एनआईए और एसएसएफ में जाना चाहते हैं तो कम से कम ये टारगेट रखना कि हमारे 90 marks आ जाए। आप डेफिनेटली एनआईए और एसएसएफ में सिलेक्ट हो जाओगे। अब दोस्तों कैटेगरी वाइज क्या होता है कि cut off कम ज़्यादा भी रहती है। जैसे एससी, एसटी और ओबीसी की बात करें तो लगभग 5-7 नंबर का डिफरेंस आपको 5 से लेकर 7 नंबर का डिफरेंस भी देखने को मिल जाता है। अगर जनरल और ओबीसी की बात करें तो 1 से 3 नंबर का डिफरेंस भी आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों होता क्या है कि आपको कैटेगरी के अकॉर्डिंग कभी भी गोल सेट नहीं करना है, आपको जनरल के अकॉर्डिंग गोल सेट करना है और आपको कोशिश करनी है कि अच्छे से अच्छे marks बने। देखिए दोस्तों बीएसएफ में आपका सिलेक्शन 62 या 65 marks पर भी हो जाता है, लेकिन टारगेट अच्छा रखोगे तो अच्छी फोर्स आपको मिल जाएगी और अच्छी पोस्ट आपको मिल जाएगी। आपको पता है कि हर फोर्स का डिफिकल्टी लेवल अलग-अलग होता है। अगर आप एनआईए और एसएसएफ ज्वाइन करते हैं तो इसमें आपको फैसिलिटीज भी ज़्यादा मिलती है और रेपुटेशन भी आपकी बहुत शानदार होती है। बाकी दोस्तों आप फोर्स ज्वाइन कर रहे हैं तो वैसे भी पूरे देश में आपका सम्मान किया जाएगा।
आगे दोस्तों बात करते हैं कि 2021 में हमें स्टेट वाइज कट ऑफ क्या देखने को मिल सकती है। अगर हम स्टेट वाइज बात करें, आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं उसकी भी कट ऑफ जारी होती है, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपका फाइनल सिलेक्शन होता है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं स्टेट वाइज मैंने कट ऑफ लिखी है। यहाँ पर S C, S T, O B C, general और एक्स सर्विसमैन सब के लिए कट ऑफ दिखाई हुई है। यहाँ दोस्तों बात करते हैं कि सबसे अधिक कट ऑफ कौन-कौन से स्टेट की रहती है। तो यहाँ सबसे पहले आप देख सकते हैं हरियाणा, हरियाणा की अच्छी भली कट ऑफ रहती है, दिल्ली की भी अच्छी कट ऑफ रहती है। इसके बाद में दोस्तों आगे मैं आपको बताना चाहूँगा मध्य प्रदेश की भी कट ऑफ ठीक ठाक रहती है। सर्वाधिक कट ऑफ भी आगे मैं बताऊंगा कौन से स्टेट की रहती है, ठीक है। यहाँ पर हम अगर बात करें तो यहाँ आप चेक करना ध्यान से, ये एसटी का कॉलम, एससी का कॉलम है, ये एसटी का है, ये जनरल का है और ये ओबीसी का है। तो आपको अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग जो कॉलम है वो चेक करना है, ठीक है। तो जनरल के अकॉर्डिंग हम बात करते हैं कि कहाँ पर क्या रहती है। जनरल की बात करें तो दोस्तों यहाँ आप देखिए बिहार के अंदर भी कट ऑफ क्या रहती है, 75 रहती है, ठीक है, काफ़ी अच्छी कट ऑफ रहती है। इसके बाद में दिल्ली की बात करें तो, अ, 68 है। इसके बाद में हरियाणा की बात करें तो देखिए दोस्तों 80 रहती है कट ऑफ, ठीक है, क्योंकि हरियाणा के जो बच्चे होते हैं वो sscgd में भर्ती होना चाहते हैं और वो अच्छी मेहनत भी करते हैं। इसके बाद में देखिए दोस्तों यहाँ पर 67 मध्य प्रदेश, आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंग चेक कर लेना। मैं कुछ स्टेटों के आपको बता रहा हूँ जो स्टेट्स बहुत अच्छी कट ऑफ रखते हैं या बहुत अच्छे marks लेकर आते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद देखिए दोस्तों राजस्थान की बात करें तो 78 है। राजस्थान में इस बार 85 तक भी जा सकती है, क्योंकि राजस्थान के जो स्टूडेंट होते हैं वो sscgd के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। इसके बाद में और अगर हम बात करें तो यूपी की कट ऑफ भी अच्छी रहती है, देखिए 77, 77 यूपी की है, उत्तराखंड की 67 है। तो ये कुछ स्टेट ऐसे हैं जहां पर कट ऑफ लगभग 75 के आसपास या 70 प्लस रहती है। बाकी जो भी स्टेट है उनकी 60 प्लस आपको लेकर चलनी है। तो आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आपको उसके अकॉर्डिंग टारगेट सेट करना है। बाकी दोस्तों मैं आपको डिटेल से सारी बातें आगे बताता रहूँगा, तो आपको चैनल से जुड़ना जरूरी है। चैनल से जुड़ जाइए ताकि आपको जानकारी मिलती रहे, और जुड़ने के लिए आपको सब्सक्राइब करना है, वो भी फ्री में, फिर बेल आइकन को प्रेस करना है। एक दोस्तों Telegram Channel है, ये भी आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। Telegram Channel का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ठीक है। टेलीग्राम ज्वाइन कर लोगे तो वहां पर आपको हर तरह की अपडेट मिलती रहेगी। जो भी सूचना होगी sscgd की तरफ से या इस भर्ती को लेकर जो भी अपडेट होगी वो आपको इस Telegram Channel पर मिलती रहेगी, ठीक है। साथ में नोटिफिकेशन भी आपको यहाँ पर मिलता रहेगा। तो Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज रात 10 बजे आप आना मत भूलिएगा, शाम को जो लाइव क्लास होती है उसके अंदर sscgd के द्वारा पूछे गए सभी क्वेश्चन, ताकि जो नए बच्चे हैं वो भी समझ पाए कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और उस क्लास में आपकी तैयारी को भी परखा जा सकता है अगर आप ध्यान से क्लास लेते हैं और रोज़ क्लास लेते हैं तो। तो ज़रूर आइएगा और sscgd भर्ती 2021 की तैयारी में लग जाइएगा दोस्तों। समय काफ़ी कम बचा है और एग्जाम भी जल्दी होने की इस बार संभावना है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।